नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल Traders Diary में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं डेटामेटिक ग्लोबल के ऊपर। भारी तेजी के बाद अब एक गिरावट आ चुकी है, लमसम साठ रुपए ऊपर से यहाँ पर कट हमको देखने को मिला है इस स्टॉक के अंदर। और यहाँ पर जो है पुराने जो होल्ड करते हैं नीचे के लेवल से, तो उनको डरने की यहाँ पर पहली बात तो यहाँ पर कोई बात नहीं है। अब यहाँ पर जिन्होंने तीन सौ रुपये पर ले रखा है, दो सौ पचास पर ले रखा है, इन लेवल्स पर जिन्होंने ले रखा है उनको क्या करना चाहिए। साथ ही जिनके पास रखे हुए हैं उनसे मैं एक बात कहना चाहता हूँ, डिप आती रही, ये डिप जो है वो आती जाती रहेंगी। आपके सामने देखा, क्योंकि एक भारी तेजी हो चुकी है। आपने देखा वो 188 के लेवल से कहाँ पर रहा जाके, 188 से सीधा 325 330 के लेवल पे आ गया ये स्टॉक। लमसम आपका पैसा वहाँ से भी दुगना हो गया है। तो इस चीज़ को इग्नोर नहीं किया जा सकता, थोड़ी बहुत डिप आना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को आप याद रखिए। और यहाँ पर जो है बने रहिएगा, यहाँ पर निकलने की कोई ज़रूरत नहीं है। 300 के रुपए पर अगर आपने ले भी लिया है, अगर किसी ने लिया है 300 रुपये पर, तो उनको भी कोई डरने की बात नहीं है। स्टॉक ए वन है, ए वन स्टॉक है, यहाँ पर डरने की कोई बात नहीं है। फंडामेंटल आपको मैं बता ही चुका हूँ बार बार, उस फंडामेंटल को दिखाने का कोई मतलब है नहीं। पी रेशियो बहुत ही सस्ता है, पी रेशियो से हमको पता चलता है कि स्टॉक जो है बहुत बहुत सस्ता है, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। तो आपने जिन लेवल्स पर लिया है उन लेवल्स पर जो है वो ठीक है। अगर यहाँ पर डिप और मिलती है एवरेज करिएगा, ये अच्छा स्टॉक है। लेकिन एवरेज करने से पहले हम इसके चार्ट को देखेंगे, इसके चार्ट को हम समझेंगे कहाँ पर सपोर्ट है, कहाँ पर रेजिस्टेंस है, कहाँ से ये सपोर्ट ले सकता है। क्योंकि मेरे ख्याल से जो है सपोर्ट का लेवल दो सौ दो सौ सतहत्तर रुपये का जो लेवल है वो शायद मेरे ख्याल से टूट गया है आज। तो पहला दिन तो हमने ब्रेक कर दिया। कल के दिन यानी ट्यूसडे के दिन अगर हम बात करें, अभी के दिन की बात करें, ये लॉन्ग टर्म की वीडियो नहीं है, ये अभी के इन लेवल्स के लिए बात है, क्या करना चाहिए इन लेवल्स पर। तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर क्या हम देखें कल के दिन भी क्या दो सौ सतहत्तर के नीचे बंद होगा, इस चीज़ को देखना जरूरी है। क्योंकि ऐसा सिर्फ डेटामेटिक के साथ नहीं है, ये एफ एस एल, सुबेक्स, ये मल्टी बैगर स्टॉक्स जो है उनके साथ भी हैं। वैल्यू तो इनमें ऑब्वियस सी बात है थी, वैल्यू पहले से ही थी, लेकिन यहाँ पर आप कहें कि यहाँ पर जो है, यहाँ पर इस इन स्टॉक्स में जो बहुत सस्ते हैं, तो डेटामेटिक को छोड़ दीजिए, ये बहुत सस्ता है। सुबेक्स एक अल, अलग ही चीज़ है, लेकिन हाँ एफ एस एल जो है वो थोड़ा सा महंगा स्टॉक है, ठीक है ना, तो ध्यान रखिए। तो अभी हम डेटामेटिक की बात करें तो डेटामेटिक की बात करनी चाहिए। तो यहाँ पर चलिए देखते हैं हम चार्ट और उसको समझेंगे कि यहाँ पर जो सेलिंग प्रेशर जो है वो कहीं से तो नहीं आ रहा है। उसके हम देखेंगे कि यहाँ पर किसी ने सेल तो नहीं किए हैं किसी बड़ी क्वांटिटी में कि यहाँ पर जो है, यहाँ पर एकदम से जो है स्टॉक गिर गया हो। तो चलिए दोस्तों पहले देखते हैं इसका चार्ट, इसके सपोर्ट रेजिस्टेंस को समझते हैं और हम देखते हैं कि आगे क्या होना है। चलिए देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये डेटामेटिक का इंटरडे चार्ट तो नहीं है, ये माफ़ कीजिए इंटरडे चार्ट नहीं है, ये वन डे का चार्ट है, इसको ध्यान रखिएगा। देखिए सबसे पहली बात, यहाँ पर गौर करने वाली ये है कि सेलिंग प्रेशर यहाँ पर आपको चार्ट पर तो दिख रहा है, ये ये सांप जैसा चार्ट एकदम दिख रहा है, सांप जैसा, मतलब ये तो जोक की बात है, लेकिन सांप जैसे ही एकदम लग रहा है नांग की तरह। तो यहाँ पर जो चलेगा तो शायद रॉकेट हो जाए ऐसा वाला। तो यहाँ पर एक चीज़, ये एमएसीडी को बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्रेफरेंस देते हैं, सबसे ज़्यादा अच्छा चार्ट, माफ़ कीजिए इंडिकेटर अगर लगता है तो वो है एमएसीडी, बहुत बढ़िया इंडिकेटर है। तो एमएसीडी के अगर माने तो यहाँ पर देखिए ग्रीन कैंडल्स ये दिख रही हैं, ये तेज़ी की हैं। अब ये हल्की वाली क्या मायने रखती हैं, ये कहते हैं कि भाई साहब सेलिंग प्रेशर आपको चार्ट पर दिख रहा होगा रेड कैंडल्स, लेकिन असल में यहाँ पर बाइंग हो रही है। इस चीज़ को आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। ये चीज़ ये यहाँ पर कह रहा है। अगर यहाँ पर सेलिंग प्रेशर होता, तगड़ा सेलिंग प्रेशर होता तो ये रेड में कन्वर्ट हो जाती। ये देख रहे हैं, ये इस तरीके के कैंडल में यहाँ पर कन्वर्ट हो जाती। यहाँ पर जो है ग्रीन, हल्का जो लाइट ग्रीन आपको दिख रहा है, इसकी जगह यहाँ पर रेड रेड आया था। भले डार्क रेड नहीं होता लेकिन लाइट रेड जो है वो आपको यहाँ पर दिखता। तो उम्मीद है आपको यहाँ पर इंडिकेटर की बात तो समझ में आ गई होगी। सात परसेंट गिरा है तो यहाँ पर बीस बीस परसेंट कर कर यहाँ पर स्टॉक चला भी है, इसे आप इग्नोर नहीं कर सकते, इसको मानना ही पड़ेगा, आपको यहाँ पर जानना पड़ेगा इस चीज़ को। अब यहाँ पर देखिए, मैं जो कह रहा था ना कि यहाँ पर इंपॉर्टेंट लेवल टूट गया है, लेकिन एमएसीडी आपको क्लियर हो गया होगा। उम्मीद उम्मीद है आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि एमएसीडी क्या कह रहा है। यहाँ पर देखिए, देखिए इस तरीके से यहाँ पर देखते जाइएगा, मैं आपको दिखाता हूँ। ये वो इंपॉर्टेंट लेवल था। देखिए थोड़ा सा और जूम करते हैं, एमएसीडी की बात हो गई तो इसे थोड़ा नीचे कर देते हैं। ये वो इंपॉर्टेंट लेवल है जहाँ से इसने सपोर्ट मारा था। ये देखिए लोएस्ट कहाँ का है, seventy seven, two seventy seven point ten, जिसके हमारे बात हुई थी। और देखिए क्लोजिंग एल क्या आ रहा होगा, टू सेवेंटी एट यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, two seventy seven, two seventy eight के आसपास के यहाँ पर लो दिख रहा होगा आपको। और यहाँ पर जो है क्लोजिंग कहाँ थी, तीन सौ तेरह रुपये पर क्लोजिंग इस स्टॉक ने दी थी। फिर अगले दिन भी यहाँ पर सेलिंग प्रेशर रहा, फिर उसके अगले दिन तो और भी ज़्यादा बढ़ गया यहाँ पर, तो यहाँ पर जो है नीचे आता रहा। लेकिन आ, ये जो है ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल था, पहला इंपॉर्टेंट लेवल था ये। तो उम्मीद है आपको यहाँ पर समझ में आ रहा होगा अच्छी तरीके से। अब यहाँ पर आप कहेंगे कि क्या ऊपर जाएगा तो कहाँ तक जाएगा। जो इसका हाई है थ्री ट्वेंटी नाइन रुपीज़ का जो हाई है इस स्टॉक का, जब ये ब्रेक होगा, जब ये दो तीन सौ उनतीस रुपये का लेवल ब्रेक होगा, इसके ऊपर जाकर क्लोजिंग दे देता दे देगा, तो आप समझ जाइएगा कि यहाँ पर जो है ब्रेकआउट मिल गया। लेकिन ब्रेकआउट तब जब यहाँ पर तीन सौ उनतीस पॉइंट नब्बे के ऊपर यहाँ पर दो दिन अगर क्लोजिंग दे जाए, तब आप समझिएगा कि यहाँ पर जो है ब्रेकआउट हो चुका है इस स्टॉक में और अब ये ऊपर की ओर जाने वाला है। तो उम्मीद है आपको ऊपर की रेंज जो है वो समझ में आ गई होगी।
नीचे 277 का लेवल है जो आज टूट गया है, ये आप देख रहे हैं, ये रेड लाइन आ रही है, इस ब्लू लाइन के नीचे आ रही है। तो उम्मीद है आपका पहला जो जो मैं बताना चाह रहा हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। तो आज जो है एक इंपॉर्टेंट लेवल के नीचे क्लोजिंग दे दी इस स्टॉक ने। अब यहाँ पर चार्ट इतने बड़े हैं, यहाँ पर चार्ट जो है वो इतने बड़े हैं यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर कैंडल जो है वो बहुत बिग बनी हुई है, तो यहाँ पर जो है एकदम से समझना जो है वो आसान नहीं है। इन लेवल्स को समझना चाहिए। तो जो है माफ़ कीजिएगा, प्राइवेट पॉइंट्स जो है उनसे हमें समझ में आया। तो आपको मैं बता दूं कि उसमें भी जो है यहाँ पर दो सपोर्ट ये स्टॉक तोड़ चुका है। अब तीसरा जो सपोर्ट बचा हुआ है, आपको मैं बता दूं, तीसरा जो सब, सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो है 258 पर, 258 पर दो सौ अट्ठावन के लेवल पर एकमात्र तीसरा सपोर्ट है। अगर वो भी टूटता है तो शायद यहाँ पर जो है, यहाँ पर सेलिंग प्रेशर और शायद थोड़ा सा बढ़ सकता है। रेंज चेंज हो गई, एकदम चेंज हो जाएगी अगर यहाँ पर टूटता है तो। लेकिन मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर एक और लेवल है 273 का लेवल जो है वो एक अभी एक एक बना हुआ है। यहाँ पर प्राइवेट पॉइंट को अगर देखें तो, तो उसके हिसाब से सपोर्ट जो दूसरा सपोर्ट है जो कि यहाँ पर दो सौ तिहत्तर रुपये पर आता है, उस पर ध्यान रखिएगा। तो ये अगर इस रेंज से सपोर्ट लेकर ऊपर की ओर निकलता है तो बहुत ही अच्छा रहेगा। यहाँ पर जो है अच्छा ही अच्छा रहेगा, 273 के लेवल से जो है सपोर्ट लेकर ऊपर जाए। अगर ये भी ब्रेक हो जाता है तो आपके दो सपोर्ट ब्रेक हो जाएंगे और एक सबसे इंपॉर्टेंट जो लेवल है वो तो 270, माफ़ कीजिएगा 277 का जो लेवल है वो तो फिर ब्रेक हो ही जाएगा। तो यहाँ पर जो है सपोर्ट टू भी आपको चला जाएगा, फिर सपोर्ट तीसरा जो है वो आपको दो सौ अट्ठावन के लेवल पर ही मिलेगा। तो अगर यहाँ पर दो सौ तिहत्तर का लेवल टूटता है और उसके नीचे बंद हो जाता है तो आप एक काम करिएगा, बाइंग मत करिएगा। जब दो सौ अट्ठावन के आसपास आए तब यहाँ पर एक बार जो है आप बाइंग करने की सोच सकते हैं। स्टॉक में कोई खराबी नहीं है, स्टॉक चल बहुत गया है जिसकी वजह से थोड़ी सी गिरावट आ गई है, सिर्फ इतना ही है। यहाँ पर इस चीज़ को समझ में आ रहा हो आपको तो आपके सामने लेवल क्लियर है। 258 का लेवल बहुत तीसरा सपोर्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, वहाँ तक ना ही पहुँचे तो अच्छा है। तो दो सौ तिहत्तर का जो दूसरा सपोर्टिंग लेवल है यहाँ पर जो है, यहाँ पर यहाँ पर सपोर्ट लेकर अगर जो है आज ऊपर चला जाए तो इससे अच्छा और कुछ नहीं होगा इस स्टॉक के लिए। यहाँ पर जो है सेलिंग प्रेशर फिर नहीं बनेगा। और एमएसीडी ये कह भी रहा है कि यहाँ पर सेलिंग प्रेशर नहीं है, बस आपको खाली दिख रहा है कि यहाँ पर सेलिंग प्रेशर है, है नहीं।
तो यहाँ पर जो है आपके सामने कंडीशन बनी हुई है, ऊपर की रेंज जब ब्रेक करनी है तो इस रेंज में वापस आना होगा। ये 277 से 329 की रेंज में वापस आने की बात मैं कर रहा हूँ, तो इसका ध्यान रखिएगा। 277 के अगर ऊपर कल क्लोजिंग दे जाए, आज तो नीचे दे गया 275 के आसपास दे गया, 277 के ऊपर अगर क्लोजिंग दे जाता है तो कोई बात ही नहीं है, ये अपना सपोर्ट जो है वो वापस पा चुका। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है। आपने देखा हो तेजी के बाद जो है, तेजी जब इतनी भयंकर हुई तो, तो यहाँ पर आपके सामने यहाँ पर ये कैंडल दिखी रही है, तो 277 का जो है लो लगाया तो फिर वहाँ से एकदम रिकवरी दिख गई, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल हो गया था। आज क्लोजिंग दी है, कल का दिन और देखना है 277 के नीचे क्लोजिंग ना दे जाए। अगर नीचे आता है तो 273 पर जो है एक दूसरा सपोर्ट है आपका, फिर उस लेवल से टच कर कर या आज ही मेरे ख्याल से शायद टच कर गया है उस लेवल को 272 या 273 के लेवल को, और वहाँ से स्टॉक घूम गया है। यहाँ पर जो क्लोजिंग भी अच्छी दे रहा था, 277 के ऊपर ही क्लोजिंग दे रहा था, लेकिन लास्ट में जो है सेलिंग प्रेशर बढ़ा मार्केट के अंदर और ये स्टॉक नीचे चला गया। तो ये एक प्रॉब्लम थी। अब देखते हैं होना क्या है, ये तो अगला दिन ही बताएगा, लेकिन आपको जो है दो सौ अट्ठावन एक तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है, उसका वेट तो नहीं करना है क्योंकि मैं नहीं चाहता यहाँ पर दो सौ अट्ठावन आए, ना ही आप चाहते हैं। तो दो सौ अट्ठावन ना आए तो दो सौ तिहत्तर पर जो है ये आसपास ही है, यहाँ से सपोर्ट लेकर शायद जो है वो ऊपर जा सकता है। बाकी कल देखना होगा दोस्तों ये किस तरीके से ये जो है अपनी रेंज में आता है, किस तरीके से मूवमेंट करता है ये स्टॉक। कल के दिन को ध्यान रखिएगा, आज एकदम डिसाइड नहीं कर सकते, आज पहला दिन है, जब दो दिन किसी इंपॉर्टेंट लेवल के नीचे बंद हो जाए तभी आप जो है उस पर कुछ डिसीजन लीजिएगा बस। तो अब चलते हैं, अब देखते हैं यहाँ पर जो है, यहाँ पर यहाँ पर कोई सेलिंग प्रेशर तो नहीं आया और हम अपनी बात को पूरा करते हैं, समझते हैं कि आपको करना क्या है। चलिए देखते हैं पहले सेलिंग प्रेशर यहाँ पर कोई तो नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर आ चुके हैं, यहाँ पर डील्स में देख रहे हैं इन्वेस्टरों की क्या किया है। तो यहाँ पर कोई भी यहाँ पर बल्क डील यहाँ पर नहीं हुई है, ना ही कोई ब्लॉक डील यहाँ पर अभी तक हुई है। इनसाइडर में भी कुछ भी यहाँ पर नहीं हुआ है, कुछ भी यहाँ पर 2 जुलाई की न्यूज़ थी, मार्केट सेल किए गए थे कुछ छः हज़ार शेयर्स उल्हास एंड कुलकर्णी जो कि मैनेजमेंट में शायद होंगे, तो उनकी तरफ से ये किया गया था। तो ठीक है, ऐसी कोई भी यहाँ पर सेलिंग प्रेशर की बात नहीं है इस स्टॉक में, और वॉल्यूम भी कोई छोटे मोटे इसमें नहीं है। 4 लाख का वॉल्यूम अच्छा खासा वॉल्यूम है, कोई भी दिक्कत नहीं है इस स्टॉक में। हालांकि हाँ, पिछले बार के दौरान अब इस बार का देखें तो वॉल्यूम थोड़ा सा कम है, सात सात आठ आठ बीस बीस लाख का वॉल्यूम हुआ है अचानक से, तो उस हिसाब से तो कम है। तो यहाँ पर जो है आपको बस यहाँ पर ध्यान रखना है। अब आपको करना क्या है, अगर आप लेना चाहते हैं तो इन लेवल्स पर अगर आप लेना चाहते हैं इस स्टॉक को, तो आपको करना ये है दोस्तों कि आप दो सौ अट्ठावन का लेवल का जो है, तो आप 255 का जो रुपए है वहाँ पर स्टॉप लॉस लगा के रखिए अगर आप यहाँ पर लेना चाहते हैं। 300 वाले क्या करें, 300 वाले भाई साहब अगर आप एवरेज कर सकते हैं तो दो अट्ठावन पर करने की कोशिश करिएगा। वहीं देखिए सपोर्ट लेवल है। और हमारे और आपके हाथ में एक बात बता दें, हमारे आपके हाथ में कुछ भी नहीं है। देखिए हम सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर हैं, हम सिर्फ लेवल देख के चल सकते हैं। तो जो तीसरा लेवल बचा है, जो तीसरा सपोर्ट अब बचा है, उसके बेसिस पर ही आपको यहाँ ऊपर क्लोजिंग दे जाएगा। तो इससे क्या होगा कि हम जो है एक रेंज में आ जाएंगे 277 से 329 की रेंज में। और अगर इस रेंज में कंसोलिडेशन अगर चलता है 300 के लेवल के आसपास तो भी हम लोग को डरने की फिर कोई बात नहीं होगी। लेकिन एक रेंज में आना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, कुछ भी अगर एक्स्ट्रा आपको पूछना हो, कुछ अगर छूट गया, कुछ अगर समझ में नहीं आया हो, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, डरिएगा बिल्कुल नहीं। आपके सामने कई बार इसके फंडामेंटल आपको बता चुका हूँ। पी रेशियो में बहुत ही सस्ता स्टॉक है, IT sector पर भरोसा रखिएगा, ठीक है ना। ये चमकते सितारे, अगले चमकते सितारे हैं। ये डेटामेटिक ग्लोबल आपको दिख रहा है, अगला आपको सुबेक्स दिख रहा है, ब्राइटकॉम ग्रुप दिख रहा है। ये सब एक अलग नेक्स्ट लेवल के लिए तैयार हो रहे हैं। इन्फोसिस हमेशा इन्फोसिस नहीं बनी रहेगी, इन्फोसिस के इन्फोसिस और भी दुगनी होगी यहाँ से, तो कोई और तो इन्फोसिस की तो जगह लेगा। तो यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिए, अगर विप्रो भी बन जाते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा इसके बारे में। और अगर आपको कुछ भी पूछना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। कोई भी अगर दिक्कत है, कुछ भी अगर प्रॉब्लम है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। और अगर कुछ छूट गया हो, कुछ आप बताना चाहते हो तो प्लीज़ बता दीजिएगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, चैनल करिए सब्सक्राइब, प्लस बेल आइकन जरूर दबाइएगा, ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन जो है वीडियोज़ के वो आपके पास आते रहे। तो आप दीजिए मुझे इजाज़त। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।